क्या कभी आपने देखा है डोली में दुलहन की जगा मरीज को ले जाते नहीं देखा अच्छा सुना भी नहीं तो ये देखिए कैसे पहाडों के बीच खतरनाक रास्ते से होते वे डोली में बठा कर मरीज को लोग ले जा रहे हैं सरकार के विकास के दावों की पोल खोलती ये तस्वीर उत्राखंड की है जहां लीती गाव के डांगती में जब भी कोई ग्रामेंड बिमार होता है तो गाव के लोग डोली के सहारे पहले 7 किलोमीटर पैदल चलते हैं फिर सड़क के रास्ते बरीज को सामुदाइक केंद्र कपकोट पहुचाया जाता है लंबे समय से परेशान ग्रामेंड सरकारों से जल्द से जल्द उन्हें मुल्भूत स्विधाय देने की मांग करते आ रहे हैं लेकिन उनकी समस्या आज भी जस्की तस है कपकोट के पूर्व विधायक लदित फरस्वान ने स्वास्त की सुविधायें मुहया करा दिये और आज आप देख रहे हैं कि सामा जैसे लगता हुआ जिला तैसिल मुख्याले का छेत्र आज भी स्वास्त सिक्षा जैसे महपूज जोलंत समशाओं से महपूज है तो मैं चाहता हूं कि सरकार अपनी वावाई लूटने की मरीज को डोली में लेकर जाने के मामले में पूर जिला पंचायत अध्यक्र हरीश एठानी ने कहा इससे साफ पता चलता है कि रोजगार, सड़क, शिक्षा स्वास्ते के दावे पूरी तरह से जूटे हैं जन परतिनिद्यों को इन्हें पूरा करने के लिए आगे आना होग सरकार आती है और जाती है इसी तरह चुनाफ से पहले नेता भी ग्रामीडों की चोखट पर आते हैं और हवा हवाई वादे करके चले जाते हैं लेकिन जमीनी हकीकत क्या है वो आप इन तस्वीरों को देख कर समझ सकते हैं ऐसे में सिर्फ यही कहा जा सकता है कि आखिर कब तक उत्राखन के दूरस्त इलाकों में लोगों को जरूरी सुईधाओं से महरूम रहना पड़ेगा